Hello friends, I am Harish Demla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, हमारे पास बहुत क्वेरीज आती हैं जिसमें लोग ये पूछते हैं कि उनका द्वादश भाव डिस्टर्ब्ड है तो क्या उनके कुंडली में या उनके चार्ट में जेल जाने के योग बनते हैं? तो जेल जाने के योग भी हम निस्संदेह बारहवें घर से ही देखते हैं और सभी को इसका अंदाज़ा है ही। लेकिन जेल जाने के योग जो है वो बहुत स्पेसिफिकली कुछ प्लैनेट्स की प्लेसमेंट से बनते हैं और बारहवें घर में तो हर लगभग हर दूसरे इंसान के चार्ट में कुछ ना कुछ प्लैनेट्स होते ही हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान जेल यात्रा में जाएगा या जेल में जाएगा। तो आज हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से योग हैं या कौन से प्लैनेट्स हैं जो आपको जेल जाने पे मजबूर कर देते हैं और आप कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम में Imprisonment में रह सकते हैं। देखिए दोस्तों, जेल जाने के लिए आपने छठे और बारहवें भाव को ही असेस करना है। These are the very important houses. इसमें अगर कोई दूसरा भाव है तो अष्टम भाव को भी आप असेस कर सकते हैं। अब छठा भाव क्यों है? छठा भाव है हमारे कोर्ट केसेस का, एलिगेशंस का, डिस्प्यूट्स का, क्राइम का। जितने भी क्राइम होते हैं वो छठे भाव से ही होते हैं। हिडन क्राइम्स होते हैं आठवें भाव से, और जो वैसे क्राइम्स होते हैं मारपीट, लड़ाई झगड़ा, कोर्ट केस, ये वाले छठे भाव से होते हैं। जो पब्लिक क्राइम्स होते हैं, पब्लिक जिनके बारे में जानती है, कोई लड़ाई सड़क पे किसी की लड़ाई हो गई, किसी ने किसी के सिर को फाड़ दिया, उसको पब्लिक देख रही है, वो छठे भाव से देखे जाते हैं। और जो हिडन क्राइम है, जैसे किसी का मर्डर हो जाना और सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस में हो जाना, जैसे सुशांत सिंह राजपूत का मर्डर हुआ था, वो इस तरह के जो केसेस हैं वो अष्टम भाव के होते हैं, जिसकी मिस्ट्री जो है बड़ी मुश्किल से खुलती है या खुलती नहीं है, तो वो अष्टम भाव के क्राइम है। और बारहवें घर के क्राइम्स रहते हैं ज़्यादातर सेक्स स्कैंडल से रिलेटेड, क्योंकि बारहवां घर बेड प्लेजर्स का है, सीक्रेट हाउस है। तो इस तरीके से हम क्राइम्स देखते हैं। अब आपके जेल जाने के योग तो तभी बनेंगे जब आपका छठा घर बहुत खराब होगा। छठे घर में तीन चार प्लैनेट्स बैठे होंगे और उसमें आप छठे घर का काम नहीं कर रहे हैं। छठे घर का काम क्या होता है? मेडिकल प्रोफेशन है, लॉ का प्रोफेशन है, या छठे घर में मतलब कुछ इस तरह का प्रोफेशन है जिसमें आप आ, की नौकरी इस तरह की है जो लोगों से लड़ाई झगड़ा करके, जैसे कई बार आपने देखा है कि कुछ इस तरह की एजेंसीज होती हैं जो रिकवरी वगैरह में आ, काम करती हैं, उन, उनका घर छठे घर से चलता है। तो जो फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस एंगेज करते हैं, तो अष्टम भाव मेडिकल प्रोफेशन का है, सर्जरीज का है, इमरजेंसीज का है, स्पाइंग का है और टैक्सेशन का है, गवर्नमेंट के टैक्सेशन का है। तो अष्टम भाव का भी काम नहीं होना चाहिए। ये काम तभी निकलते हैं जब अष्टम भाव में अच्छे प्लैनेट्स हो, छठे घर में अच्छी डिग्निटी हो, अच्छे प्लैनेट्स हो। लेकिन अगर छठे घर में बहुत बुरी एनर्जी है, बुरी एनर्जी मीन्स एनिमी प्लैनेट्स बैठे हुए हैं और वो बारहवें घर से कनेक्ट कर रहे हैं। एक तो आस्पेक्ट के थ्रू कनेक्शन की बात हम नहीं कर रहे, हम कनेक्शन की बात कर रहे हैं राशि के थ्रू या नक्षत्र के थ्रू। जैसे सपोज छठे घर में मंगल, राहु और केतु जैसे प्लैनेट्स हैं, मंगल, राहु, बुध जैसे प्लैनेट, मंगल, राहु, शनि जैसे प्लैनेट्स हैं, या चंद्र, राहु, शनि जैसे प्लैनेट्स हैं, और, और बहुत बिगड़ा हुआ घर है और उनका कनेक्शन आठवें और बारहवें घर से बन रहा है, तो आप ये समझ लीजिए कि आप पे लिटिगेशन, कोर्ट केसेस, एफआईआरज वगैरह चलने के पूरे चांसेस हैं और उसके बाद आपको जेल भी हो सकती है। कुछ टाइम के लिए आप Imprisonment में जा सकते हैं, लेकिन उसमें बारहवें घर में प्लैनेट जो हुआ है वो छठे घर से कनेक्टेड होना चाहिए या आठवें घर से कनेक्टेड होना चाहिए। जैसे इसमें हम एक एग्जांपल आपको देते हैं। सपोज चंद्र जो है, मून, अष्टम भाव का मालिक होकर बारहवें भाव में नीच का बैठा हुआ है। अष्टम भाव में चार नंबर राशि है, चार पाँच छः सात आठ, बारहवें भाव में आठ नंबर राशि हो गई और मून और मून बारहवें भाव में चला गया। और अब क्या है, दो नंबर राशि छठे घर में पड़ेगी। दो नंबर राशि में अगर मैलेफिक प्लैनेट्स हैं, जैसे मंगल, राहु और शनि बैठ गए और वो रोहिणी नक्षत्र में बैठ गए, दो तीन प्लैनेट्स, और रोहिणी नक्षत्र जो है चंद्र का है, चंद्र नीच का बैठ गया अष्टम भाव में, और चंद्र अनुराधा नक्षत्र में बैठ गया और शनि भी नीच का बैठ गया, या शनि भी कहीं छठे आठवें से कनेक्ट कर गया। अब देखो एक ट्रायंगल बन गया, छठे आठवें बारहवें का एक ट्रायंगल बन गया, तो आदमी फंस गया। यहाँ क्या है, इंसान पे, इंसान किसी ना किसी डिस्प्यूट में फंसेगा और उसे जेल हो जाएगी।
और अब डिस्प्यूट किस तरह का होगा वो देखने के लिए भी वो प्लैनेट्स आपको देखने पड़ेंगे। आपको सप्तम भाव से वो डिस्प्यूट आ रहा है। सप्तम भाव में जो राशि है वो तीन नंबर राशि है, बुध की राशि है। क्या सप्तम भाव से वो बुध भी यहाँ बैठा हुआ है? और या सप्तम भाव में भी कोई मैलेफिक एनर्जी है? तो सप्तम भाव से जब हमारे छठा भाव जुड़ता है तो हमें मैरिटल डिस्प्यूट में ज़्यादा दिक्कत होती है। और उसमें कभी कभी हमें पुलिस पकड़ के ले जाती है और दो चार दस बीस दिन, महीना दो महीने आप कैद में रह सकते हैं। और अगर मंगल का इन्वॉल्वमेंट बीच में आ जाता है तो ज़्यादातर हम भूमि रिलेटेड मैटर्स में या मारपीट रिलेटेड मैटर्स में, वायलेंस रिलेटेड मैटर्स में अंदर जाते हैं, क्योंकि मंगल एग्रेसिव प्लैनेट है, मारपीट और भूमि कारक है ज़मीन जायदाद। और कभी-कभी हम ज़मीन जायदाद का काम करके भी, यानी कि जो बिल्डर्स का काम है, रियल एस्टेट का काम है, वो उस काम की वजह से भी हमें कैद हो सकती है, जेल हो सकती है। जब भी छठा घर आपका पूरी तरह डिस्टर्ब है और उसमें आप कर्जे में भी फंसे हुए हैं, उसमें लोगों के साथ आपके आए दिनों डिस्प्यूट्स भी रहते हैं, तो आप पे एफआईआर एक टाइम पे होगी और आप जेल की सलाखों के नीचे हो सकते हैं अगर बारहवां घर भी आपका बहुत खराब है तो। तो हमने एक चंद्र का एग्जाम्पल दिया है। नीच का शनि भी बारहवें घर में जेल यात्रा करवा देता है, नीच का चंद्र भी करवा देता है और कभी-कभी केतु भी करवा देता है। तो ये प्लैनेट्स जो है ये तो हैं ही हैं पक्के, जो आपको जेल का संबंध बना सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि छठे और आठवें घर का कनेक्शन बारहवें घर से ज़रूर होना चाहिए, तभी इंसान को जेल होती है। तो दोस्तों, जेल के योग बहुत रेयर चार्ट्स में मिलते हैं और क्योंकि छठा घर क्राइम का घर है, डिस्प्यूट्स का घर है, कोर्ट केसेस का घर है, एफआईआर का घर है, डेट्स का घर है, फाइनेंशियल लेन देन का घर है, और छठा घर जो है हमारा यूँ तो नौकरी का भी घर है, तो नौकरी के थ्रू भी आप कोई फ्रॉड में इन्वॉल्व होके आपको जेल हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें हम छठे घर से देखते हैं। इन मैटर्स में आपकी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो आप ये देखिए कि ये घर कहीं बारहवें से कनेक्ट तो नहीं हो रहा, राशि के थ्रू, राशि के लॉर्ड के थ्रू या नक्षत्र के लॉर्ड के थ्रू। अगर कनेक्ट हो रहा है तो थोड़ा सा आप स्केयर्ड हो जाओ और थोड़ा सा सोचो और अपनी जो आपकी गतिविधियां हैं, जो एक्टिविटीज़ है, जो प्रोफेशन है, उसको आप रिव्यू करो। अगर वो इलीगल एक्टिविटीज़ हैं तो उसमें आपके जेल जाने के योग बनेंगे। Thank you very much for watching this video patiently. मेरे ख्याल से हमने आपको बहुत क्लियरली बता दिया है कि जेल जाने का योग कब बनता है, और जेल जाने का योग बनेगा तब जब वो उस प्लानिट की दशा अंतरदशा चल रही होगी। अंतरदशा, प्रत्यंतरदशा या दशा, तीनों में से कोई भी चल रही होगी तभी योग बनेगा। जो बारहवें घर में प्लानिट है जो खराब पड़ा हुआ है, तो उसकी दशा आते ही आपको इस तरह के सरप्राइजेस मिल सकते हैं। अगर आप किसी ऐसे काम में हैं जिसमें आपको अंदर से पता है कि यार ये काम गलत है और कभी भी मैं फंस सकता हूँ, उस केस में आप अपने चार्ट को ज़रूर देखिए। अगर इस तरह के कुछ योग हैं तो फिर आप उस काम से हट जाइए, नहीं तो आपको काफ़ी रिग्रेट करना पड़ेगा उस काम में रहने के लिए। तो दोस्तों thank you very much once again. Hope कि आप हमारी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं। अगर आप हमारी वीडियोस को पसंद करते हैं तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे काफ़ी सब्सक्राइबर, काफ़ी व्यूअर सब्सक्राइबर नहीं है। हमारी वीडियोस तो वो देखते रहते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, जिसका कारण हमें नहीं पता लगता। हम तो आपसे सिर्फ रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि आप सब्सक्राइब करिए ताकि हम आपसे और नज़दीकी से जुड़ जाएं और हमारी वीडियोस डायरेक्टली आपके पास नोटिफिकेशन आती रहे। Thanks a lot, please take care and we'll see you soon. Goodbye.